हुआ हुआ फंस वाइस वेलकम तो वार यूटीब चनल वेस्मेडिक लासे तो फैंस इन इस वीडियो वेल डिसकस अबाओ सर्वाइकल सपंडायलोसिस तो दोस्तो काफी समय के बाद हमारी वीडियो फिर से अपलोड होना शुरू हो रही है तो सबसे पहले तो सोरी यार लगबग एक से दो महीन हो गए मैं डिसकनेक्ट हो चुका था बिलकुल स्टडी से और कुछ ब्लॉक्स वगएरा मैंने बीच में डाले जो भी मैं कर रहा थ चीजे बट फिर से मैं अपनी वीडियो उसका अपलोड करना शुरू कर रहा हूं तो अब कुछ वीडियो मैं और्थोपेडिक से डालूंगा फिर उनका मैं पीटी मैनेजमेंट वगएरा भी बताऊंगा आपको असेस्मेंट भी बताऊंगा तो आई होप आपको ये वीड असवरी जी की है वह बहुत ही अच्छी ये बूक है जिसके अंदर एक एक लाइन बहुत जादा इंपोर्टेंट है तो दोस्तों इस वीडियो में लाज तक बने रहना आपको सर्वाइकल स्पॉंडियलॉसिस बहुत ही अच्छे से केलियर हो जाएगा तो आए दोस्तों सर्वाइकल स्पॉंडियलॉसिस होता क्या है तो this is a degenerative condition of the cervical spine found almost universally in the person over 50 years of age यहां पर कहा जा रहा है कि यह जो सर्वाइकल स्पॉंडियलॉसिस की condition है degenerative condition है degenerative से आप समझ सकते हो कि जो age related होती है basically एक समय बाद उसके अंदर degeneration सुरू हो जाता है और यह सर्वाइकल स्पाइन के अंदर पाई जाती है विसिकली और यूनिवर्सली परसंट मिंस यह मैक्सिमम लोगों में देखा जाता है यह वाल जो डिसीज है एक एज के बाद होना स्टार्ट हो जाती है इट अकर्स अर्लीन परसंट पर सिंग वाइट कोलर जोब्स अब यहाँ पर वाइट कोलर जोब्स से क्या मतलब है वाइट कोलर जोब्स मिए सबसे पहले तो आप डॉक्टर को ले लीजिए कुछ ऐसे स्टुडेंट जो कंटिनुसली अपनी नैक को एक ही पोजिशन में रख रहे हैं अब वो पढ़ाई कर रहे हैं कुछ लिख रहे हैं या तो यहाँ पर हमने इंट्रोडक्शन लिया सर्वाइकल स्पॉंडायलोसिस का अब हम बात करते हैं इसकी पाथलोजी की तो यहाँ पर देखें पाथलोजी को बहुत ही सिंपल तरीके सा आपको मैं समझाऊंगा इसमें जैसे कि आप सभी जानते हो कि जो हमारी वर्टिब्र सिंपल और यह वाली जो है आपकी इंटर वर्टिब्रल डिस्क सबसे पहले जो इसमें प्रोब्लम आती है वह आपकी इंटर वर्टिब्रल डिस्क में डी जनरेशन स्टार्ट हो जाता है इसमें हमारा अब जब इसके अंदर degeneration शुरू होगा तो जो इसका size है वो कम हो जाएगा जब इसका size कम होगा तो यह disc जहां पर present थी दो vertebras के बीच में यह disc present थी तो जब size कम होगा तो यह वाला जो space है यह जो inter vertebral disc जो होती है इसका जो space है means इन दोनों vertebras जो vertebra हैं vertebral body हैं इन दोनों के बीच का जो space है वो कम हो जाता है अब उसके कम होने की वजासे क्या होता है फिर जो peripheries होती है जो आपकी vertebral bodies की जो peripheries होती है यहां पर आपका osteophyte generate होने लगता है जो आपका extra boni formation होने लगता है basically मैं आपको इसमें नी joint के example देता हूं यहां पर देखे पहले यहां पर मैंने बनाया आपका vertebral bodies है इसमें आपका osteophyte का formation होने लगा कुछ इस तरह से यहां पर मैं रफली डाइग्राम मना रहा हूं जस्त आपको समझाने के लिए कुछ osteophyte के डाइग्राम आप साइड में देख सकते हैं जो कि मैंने x-ray ले रखें आपके इनको देखिया आप इसमें आपको समझ में आएगा कि osteophyte क्या होता है basically तो सबसे पहले क्या होता है दोस्तों degeneration होता है उसके बाद जो हमारा space reduce होता है और उसके बाद हमारा osteophyte का formation start हो जाता है और उसके बाद जो हमारे posterior intervertebral joints होते हैं जैसे कि हमारे facet joint वगरा होते हैं तो उनके अंदर भी हमारे secondary changes आने start हो जाते हैं तो यह एक basic pathology रहेगी हमारी हां पर तो T generation होगा सबसे पहले फिर space कम होगा उससे osteophyte बनेंगे osteophyte बनने के बाद आपका जो posterior joints होते हैं जो posterior intervertebral joint होते हैं उनमें भी changes आने start होते हैं जैसे कि हमारा facet joint होता है ठीक है तो यह हमने इसकी basic pathology समझे अब इसी में देखे और आगे क्या कहा जा रहा है कि जो आपकी जो osteophytes होते हैं basically वह impingement कर देते हैं आपके narrow roots को में simple सा funda है देखें यह हमारी एक vertebra यह दूसरी vertebra है अब दोस्तों यहां से आप simple मानके चलिए कि कुछ narrow root निकल लए है यह narrow root हो गए हमारी तो अब जब यहां पर ostrified बनने लगेंगे कुछ इस तरह से तो यह ostrified क्या कर रहा है इस narrow root के उपर pressure डाला है यहां से को तो जो और नर्व रूट के उपर प्रेशर डालता है इसको compress करता है अब यह जो नर्व root है जहां तक भी supply कर रही है वहां तक क्या होगा pain आना स्टार्ट हो जागा और इसी condition को हम कहते है radicular pain तो जो आपका upper limb में है क्योंकि cervical वाली condition है तो जो pain आएगा upper limb आएगा अगर root compression हो रही है तो अब कुछ cases होते हैं कुछ exceptional case होते हैं जिसमें आपका spinal cord के उपर भी pressure आना start हो जाता है क्योंकि जो spinal cord है वह भी आपकी यहां से condition है यह आपकी mostly c5 c6 joint में देखने को मिलती है जो cervical joint जो होते हैं cervical intervertebral joint जो होते हैं उसमें से हमारा यह c5 c6 में सबसे ज़्यादा देखने को मिलती है ओके फ्रेंट्स तो यहां पर हमने समदा basically cervical spondylosis का introduction and pathology तो गाइज यह हमारा फर्स्ट पार्ट है नेक्ट पार्ट के अंदर हम discuss करेंगे इसके कुछ clinical features इसका examination इसका कुछ treatment okay friends so guys मिलते हैं नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए bye bye take care thank you so much